जय हिंद, नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे एज ए Fresher अगर आपने बैंक में जॉब ज्वाइन किया है तो आप बैंक में आप काम कैसे स्टार्ट करें और कैसे आप अपने आप बैंकिंग करियर की स्टार्टिंग में आप अच्छा कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर बैंकिंग, फाइनेंस और जॉब से रिलेटेड सारा अपडेट्स लेके आता हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको ब्रीफ कर दूं कि banking sector में क्या-क्या प्रोफाइल से रिलेटेड जॉब होता है। अगर आप देखें तो एक ब्रांच बैंकिंग चैनल होता है जहां पे कस्टमर डे टू डे आते हैं, वहां पे सर्विस दिया जाता है। उसके अलावा बैंकिंग प्रोसेस होता है जहां अकाउंट ओपनिंग का प्रोसेस होता है, लोन का प्रोसेस होता है। एक दूसरा कॉल सेंटर का वर्टिकल होता है, उसका कॉर्पोरेट बैंकिंग का होता है, उसका लोन प्रोसेस का सेंटर होता है, लोन आरएम का पोस्ट होता है। सारे वर्टिकल्स अलग अलग होते हैं। तो आपको अगर मान लीजिए कि किसी भी वर्टिकल्स में आपको जॉब मिलता है तो पूरा का पूरा हम इस वीडियो में हम कैप्चर करेंगे कि किस वर्टिकल में आपको अगर पोस्ट मिला है, आपने ज्वाइन किया है, एज ए एग्जीक्यूटिव ज्वाइन किया है, एज ए आरएम ज्वाइन किया है, as a priority banker join किया है, as a wealth manager join किया है, एज ए आपने सीनियर मैनेजर ज्वाइन किया है, तो कैसे आपको काम करना है बैंकिंग प्रोसेस में। अगर आपने ज्वाइन किया है, एज ए क्रेडिट एग्जीक्यूटिव आपने ज्वाइन किया है, तो कैसे आप अपने काम को स्टार्ट करेंगे करना, क्योंकि स्टार्टिंग में बहुत सारा दिक्कत होता है, बहुत सारे लोग टेंशन में होते हैं कि काम मैं कैसे स्टार्ट करूं, कैसे मैं सीखूं। तो चलिए सबसे पहले तो ये आपको मैंने ब्रीफ करा, बैंक में पोजीशन वाइज पोजीशन, हर पोजीशन का और हर वर्टिकल्स का काम अलग अलग होता है। तो हम एक एक करके सारे वर्टिकल्स में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर आपने रिटेल ब्रांच बैंकिंग में ज्वाइन किया है, अगर आपने ब्रांच में जो ज्वाइन किया है और आपके डेट आपके देखिए या तो गवर्नमेंट बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो या इंटरनेशनल बैंक हो, हर किसी बैंक में आजकल सेल्स का प्रेशर हर जगह है, सर्विस टू सेल्स होता ही होता है। तो अगर आपने ब्रांच बैंकिंग में ज्वाइन किया है तो सबसे पहले एक आपको गुरु मंत्र बताऊं तो आप रिलेशनशिप बिल्डअप पे ध्यान दें, ऑब्जर्वेशन पे ध्यान दें, और, और आप आज के डेट में क्या है, जो भी कस्टमर आ रहे हैं, जो आपके सीनियर जो पहले से जॉब कर रहे हैं, वो कस्टमर से क्या बात कर रहे हैं, क्या कन्वर्सेशन हो रही है, उस पर जरूर आप ध्यान दें। इससे क्या होगी, बहुत कुछ आप, आप लर्निंग सीखेंगे उससे कि कस्टमर की क्वेरी को कैसे सॉल्व किया जाता है। जिससे क्या होगा, और एक सबसे बड़ी बात, एज ए Fresher आपने ज्वाइन किया है तो आप अपने पास एक नोटबुक जरूर रखें। आप जो भी आप कुछ सीख रहे हैं डे टू डे उसको जरूर राइट डाउन करें और उसके ऊपर रिसर्च करें और, और अपने सीनियर के साथ जरूर डिस्कस करें कि ये चीज मुझे नहीं समझ में आया कि आपने जो कस्टमर को बताया था। तो इससे क्या होगा, डे टू डे आपका क्या है कि सारा का क्लैरिटी मिलता जाएगा। ये तो सबसे फर्स्ट थंब रूल है कि आप अपने जो भी है ऑब्जर्वेशन पर ध्यान दीजिए। उसके बाद क्या है, लर्निंग पे आपको ध्यान देना है कि कस्टमर क्या क्या क्वेरी लेकर के रिटेल ब्रांच में आ, आ रहे हैं और उसको क्वेरी को कैसे सॉल्व किया जाता है। जैसे ब्रांच में बेसिकली बंदे किस लिए आते हैं, जैसे एफडी बनाना हो, कैश डिपॉजिट करना हो, आरटीजीएस एनईएफटी करना हो, अकाउंट खुलवाना हो, अकाउंट क्लोज करवाना हो, अकाउंट से रिलेटेड कोई सर्विस हो, मोबाइल नंबर अपडेट करना हो या कि ईमेल आईडी अपडेट करना हो, नॉमिनी अपडेट करना हो, तो सारा प्रोसेस के लिए ये सब जो सर्विस के लिए कस्टमर ब्रांच में आता है। उस जो सोल्यूशन है, वो जो सर्विस है, उस सर्विस रिक्वेस्ट को कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है, कैसे उसको क्लोज किया जाता है, कस्टमर को कैसे इंप्रेस किया जाता है। और आगे इसके बाद सर्विस टू सेल्स की बात आती है, क्योंकि आपको सेल्स करना इंपॉर्टेंट है। आज के डेट में नेशनलाइज बैंक में भी देखें तो वहाँ भी इंश्योरेंस बेचे जाते हैं, अकाउंट खोलने के लिए बोला जाता है, रेफरेंस मांगा जाता है। तो आप अगर वहीं अगर कस्टमर को आप आप सेटिस्फाई करते हैं, उसका सर्विस टाइम से टाइम आप करते हैं, अपने टैट के अंदर उसको सर्विस देते हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर कस्टमर से कोई आप रेफरेंस मांगते हैं, कोई अकाउंट्स के लिए, कोई लोन्स के लिए, कोई इन्वेस्टमेंट के लिए, तो जरूर आपको रेफरेंस मिलेगा। आज के डेट में banking sector में अगर देखा जाए तो सबसे बेस्ट अगर बिजनेस की अपॉर्चुनिटी है तो रेफरल बेसिस पे है, रेफरेंस बेसिस पे होता है, क्योंकि आपके पास जो कस्टमर है आपके सर्विस से अगर खुश है तो अपने यार दोस्त का जरूर आपको रेफर करेगा, अपने फैमिली मेम्बर का अकाउंट जरूर खुलवाएगा और साथ के कभी भी किसी चीज़ की जरूरत हो, होगा तो जरूर आप ही से वो हेल्प मांगेगा। तो ये तो हो गई ब्रांच बैंकिंग चैनल के अंदर में। उसके बाद मान लीजिए कि आपने अकाउंट ओपनिंग टीम में ज्वाइन किया है, आपको अकाउंट खोलना है, आपको आउटबाउंड टीम में है, तो लोग बहुत परेशान होते हैं कि भाई डोर टू डोर सेल्स कैसे करें, कैसे स्टार्ट करें, कैसे हमारा काम स्टार्ट होगा। तो इसमें सबसे पहले बात बताऊं कि आज अगर आप सेल्स में हैं, प्योरली सेल्स में हैं, तो कैचमेंट पे आप सबसे पहले ध्यान दीजिए कि आपके एरिया को, कैचमेंट को समझिए कि आपके एरिया में क्या-क्या है। आप पूरा एक वाइट पेज लेकर के उस पर कैचमेंट आप ड्रॉ करिए कि कहाँ पे क्या है, कहाँ पे क्या है, कैसे उस कैचमेंट पे आप काम करना शुरू कर दीजिए। जिससे क्या होगा, सबसे पहले आप कैचमेंट मैपिंग कर लीजिए क्या आपके एरिया में स्कूल कहाँ है, कॉलेज कहाँ है, इंडस्ट्री कहाँ है, कौन कौन सी कंपनी है। उसके बाद आप वन टू वन आप विजिट करना स्टार्ट करिए उस वहाँ पे। जैसे विजिट करेंगे, डे टू डे आप देखेंगे तो आप स्टार्टिंग में आपका सबसे पहले सेल्स में एक गुरु मंत्र क्या होता है कि आप जिसके सामने जो भी कस्टमर साथ बैठे हैं, आप पहले उनकी प्रॉब्लम को समझिए। उसको प्रॉब्लम के समझ बाद आप एक गुड लिसनर है, अगर कस्टमर की बात समझ रहे हैं तो आपका सेल्स इजीली हो जाएगा। आप जाते ही अकाउंट पिच करने के सर अकाउंट खुलवा लो, तो इस कंडीशन में अकाउंट कभी नहीं खुलेगा। पहले कस्टमर का आप रिक्वायरमेंट समझिए, रिक्वायरमेंट समझने के बाद फिर आप सोल्यूशन दीजिए। और एज ए Fresher आपको समझ में नहीं आ रहा है कि इसका सोल्यूशन क्या है, तो कस्टमर को उसी समय आप गलत मत गाइड करिए, उस समय आप नोट डाउन करिए और कस्टमर को बताइए कि सर मैं नया हूँ और मैं आपका जो कंसर्न है वो राइट डाउन कर लिया हूँ, अपने सीनियर के साथ मैं डिस्कस करके आपको मैं सीनियर को लेकर आऊँगा आपके पास, या मैं सोल्यूशन लेकर फिर आपसे मिलता हूँ। तो उससे क्या होगा, कस्टमर आपसे बना रहेगा और नेक्स्ट टाइम जब आप मिलेंगे कस्टमर को सोल्यूशन देंगे तो जाहिर सी बात है कि आपका अकाउंट खुलेगा और आगे उस कस्टमर के साथ रिलेशनशिप बिल्डअप हो जाएगा। इसके बाद मैं बताऊं, सबसे एक जो आ, सबसे बड़ी चीज़ है banking sector में, रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा ही मैटर करता है। या तो आपका कलीग के साथ रिलेशन हो, आपके कस्टमर के साथ रिलेशन हो, अपने सीनियर के साथ रिलेशन हो, ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अगर आपका कस्टमर के साथ रिलेशन अच्छा है, आपने एक कस्टमर को अगर हैप्पी कर दिया तो आपको दस कस्टमर वो, वो आपको देगा। इससे क्या होगा, आपका बिजनेस में कभी भी किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा और आपको बिजनेस मिलता रहेगा और आपका टारगेट भी अचीव होता रहेगा। ये तो हो गई अकाउंट से रिलेटेड। इसके बाद अगर आपको लीड से रिलेटेड अगर इशू आ रहा है तो बहुत सारा एमसीए पे लीड्स है करंट अकाउंट ओपनिंग के लिए। आप न्यूज़पेपर, अपने लोकल न्यूज़पेपर देख करके वहां से आप कंपनी देख सकते हैं, नई कंपनी खुल रही है उस पर जाके विजिट कर सकते हैं, वहां पेम्पलेट दे सकते हैं। इसके अलावा अपने कैचमेंट में आप ध्यान रखिए, न्यूज़पेपर के द्वारा भी बहुत सारे अकाउंट खुलता है जिसमें न्यूज़पेपर में ऐड आता है कि ये कंपनी यहाँ खुल रही है, ये कंपनी के डिटेल्स हैं। आप वहाँ विजिट करके भी आप अपने अकाउंट्स के लिए आप वहाँ बात कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं, अगर आपका बैक एंड प्रोसेस में आपको अगर जॉब मिला है, आपको क्रेडिट प्रोसेस करना है, अकाउंट ओपनिंग है, तो यहाँ भी बहुत तरह का प्रॉब्लम आता है, क्योंकि एज ए Fresher आपको समझ में नहीं आता है कि सीनियर समझाता है, आपको समझ नहीं आता कि, कि हम करें क्या। अगर मान लीजिए कि आपका अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस है, आप सारा केवाईसी वेरीफाई कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपको वहाँ पे चूक हो जाता है, आपका रह जाता है, जिससे आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो बैंकिंग में आपको सबसे बड़ी ध्यान देने वाली बात है कि अगर आप बैंकिंग प्रोसेस में ज्वाइन ज्वाइन किए हैं तो आपको एक बार कंसंट्रेशन रखना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कि जो भी कुछ कर रहे हैं केवाईसी से आप नेम नेम मैच करिए कि जो नाम है वो मैच डेटा एंट्री से मैच करना। डेटा एंट्री का बहुत कंसर्न है, होता है बैंकिंग प्रोसेस में। आपको पाँच हज़ार ट्रांसफर करना है, आपने पचास हज़ार ट्रांसफर कर, कर दिया तो यहाँ पे आपको कंसर्न हो जाएगा। आपको नेम टाइप करना है, एक भी स्पेलिंग मिसमैच हो रहा है तो वो आपके दिक्कत हो जाएगा। तो सबसे पहली बात है कि अगर आप बैंकिंग प्रोसेस में ज्वाइन किए तो आपको एकदम पूरा कंसंट्रेशन देना पड़ेगा, आपको ध्यान देना पड़ेगा, एक एक डेटा पर आपको ध्यान देना है। इसके अलावा क्या है, बहुत कुछ नया होता है। आप देखेंगे कि बैंकिंग प्रोसेस वाले को बहुत सारा मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि सर हमारे कोई भी सपोर्ट नहीं करता, मैं कैसे काम करूं। तो इसके लिए सबसे बड़ी बात है कि देखिए, मैं बार बार अपने चैनल पर बताता हूं बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो में कि रिलेशनशिप आपको मेंटेन करना पड़ेगा, आपको व्यवहार सही रखना पड़ेगा, सीनियर के साथ आपको जानकार बनना पड़ेगा, साथ में आपको रिलेशन रखेंगे तभी वो बंदा गाइड करेगा। क्योंकि बैंकिंग प्रोसेस में क्या होता है कि आपके साथ में दो चार लोग बैठे हैं, दस लोग बैठे हैं, सब अपने काम में व्यस्त होते हैं, कोई आपको सही से गाइड नहीं कर पाएगा, कोई टाइम नहीं दे पाता है क्योंकि वो अपने काम में व्यस्त है। तो इसके लिए यही कर सकते हैं, आप साथ में बैठिए, साथ में देखिए, कुछ टाइम लीजिए और उसको राइट डाउन जरूर करें। जब भी आप देखें कोई प्रोसेस क्या है, उस प्रोसेस को राइट डाउन करें। राइट डाउन करने के बाद ही आप उसको आगे एग्जीक्यूट करें, ये आपके लिए बेटर प्रोसेस रहेगा। साथ में क्या है कि आप सीनियर का गाइडेंस हमेशा डे टू डे लेते रहिए, जिससे क्या हो, होगा, सीनियर जो आपको गाइड करे वो भी राइट करिए और उसको समझिए कि आपको क्या करना है और कैसे करना है। इसके बाद मान लीजिए कि आपकी अगर जो पोस्टिंग है वो है लोन आरएम से रिलेटेड हो गई है, आपको रोम लोन प्रोफाइल मिला हुआ है, लोन सेल्स करना है। तो लोन सेल्स करने के लिए तो देखिए सबसे बड़ी बात है कि आप पैसा दे रहे हैं ब्रांच बैंकिंग में, बैंकिंग प्रोसेस में, लोन से रिलेटेड आप, आपका अगर जॉब लगा है तो ये तो बेस्ट प्रोसेस है, आप पैसा देने का काम कर रहे हैं। देने वाले बहुत लोग हैं मार्केट में, लेने वाले। तो यहाँ भी लोगों को प्रॉब्लम होता है कि लोन सेल्स नहीं हो, हो रहा है, क्रेडिट कार्ड सेल्स नहीं हो रहा है। तो यहाँ सबसे बड़ी बात क्या है कि आपका जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट की आप पूरी नॉलेज रखिए कि आप कौन सा प्रोडक्ट बेच रहे हैं, कौन सा लोन बेच रहे हैं, उस लोन के क्या क्या फीचर है, क्लोजर का क्या प्रोसेस है, फोरक्लोजर का क्या सीन होता है, आप इसमें बल्क पेमेंट फैसिलिटी क्या होता है कि कब पेमेंट कर सकते हैं, इसमें आप कितने का टेन्योर दे सकते हैं, क्या ईएमआई में आप रिबेट होता है, प्रोसेसिंग फीस में क्या सीन है, ईएमआई को आप कैसे ज़्यादा जल्दी क्लोज कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा आप नॉलेज लेंगे तभी आपका लोन बिकेगा। इसके बाद आपको मैं बताऊं, बैंकिंग में एक सबसे बड़ी बात और भी है कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट बहुत ही आपको होना चाहिए। आप अपने पर्सनालिटी को आप बना के रखिए, क्योंकि पर्सनालिटी होनी चाहिए, क्योंकि आपका पैसा, पैसे का आप कस्टोडियन बन रहा है, कोई किसी का अकाउंट खोल रहा है, किसी का सर्विस दे रहा है, तो पैसे का कस्टोडियन है आप। तो उस पैसे आपको ऐसे ही एरू गैरू लोगों को पैसा कोई भी नहीं दे सकता। आपकी अगर पर्सनालिटी सही है, कस्टमर के पास जाए तो आप वेल जाए, एकदम पूरी सही से जाए, आप एकदम फॉर्मल ड्रेस का यूज़ करें, फॉर्मल बातें करें, थोड़ा सा आप अपना नीट एंड क्लीन रहें। अगर आप जैसे भी हैं तो ऐसे नहीं आप ऐसे उठ के कस्टमर पास चले गए, आप बूट पॉलिश पर ध्यान दे, पूरा हेयर पर ध्यान दे, तभी आपका एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगा। क्योंकि banking sector में पर्सनालिटी की बहुत बड़ी वैल्यू है। क्योंकि कल के डेट में अगर आपका कस्टमर देख रहा है कि हाँ अगर मैं इसको पैसा दे रहा हूँ तो हमारा पैसा सेव है। बैंक तो एक बैंक का नाम एक अलग होता है, लेकिन जो उसको रिप्रेजेंट कर रहा है उसकी वैल्यू अलग है। तो आपको ये भी देखने वाली बात है कि आप कस्टमर के पास जा रहे हैं तो थोड़ा सा आपको वैल्यू देना पड़ेगा। ओवरऑल अगर देखा जाए banking sector में आपको ग्रो करना है, आपका गोल क्लियर होना चाहिए। आपका गोल क्लियर नहीं है, आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे तो फिर आपको लाइफ में कुछ नहीं मिलने वाला है। अगर आपका लाइफ गोल है, थोड़ा सा मेहनत है होता है स्टार्टिंग में, अगर अगर कोई भी जॉब में आप जाते हैं, किसी भी प्रोफाइल में, banking sector में आप अगर जॉब में जा रहे हैं तो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होता है, डरने वाली बात नहीं है, आप लगे रहिए, थोड़ा सा लर्निंग पर ध्यान दीजिए। और लर्निंग मेन मोटिव है। अगर आप शाम बैठते हैं, कहीं बैठते हैं तो लर्निंग देखिए, ऑनलाइन चैनल आप देखिए, यूट्यूब पे वीडियो देखिए, और बहुत सारा कुछ है। आप इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ सकते हैं, आज की डेट में मार्केट में क्या चल रहा है, मनी कंट्रोल देख सकते हैं, म्यूचुअल फंड, एनएससी, बीएसई, आप सारा का सारा नॉलेज रखिए जिससे कस्टमर को आपको इन्वेस्टमेंट पिच करने हैं, मार्केट में क्या चल रहा है, ये सारा कुछ डिस्कस कर सकते हैं। क्योंकि जब आप कस्टमर के पास बैठेंगे तो आप केवल अपने प्रोडक्ट को ही ना बेच करके आप पूरा ओवरऑल बात करिए कि भैया सर मार्केट में ये चल रहा है, आज ये हो, हो रहा है, आज इसकी आईपीओ आ रहा है, ये म्यूचुअल फंड में इतना रिटर्न है, इस बैंक का लोन का ये रेट चल रहा है, गोल्ड लोन का ये प्रोसेस होता है सर, अगर आपको कभी चाहिए तो आप हमें बताएं। तो सारा आपको नॉलेज होगा तभी आप आगे सेल्स कर पाएंगे। तो ओवरऑल अगर मैं इस वीडियो में समराइज कर दूं तो आपको अगर banking sector में कैरियर बनाना है तो आपका सबसे पहला गोल क्लियर होना चाहिए, रिलेशनशिप पे आपको ध्यान देना है, आपको अपने कलीग के साथ व्यवहार सही रखना है और अपने कस्टमर के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा आप अटैच रहें, कस्टमर से बात करते रहें, डेली बेसिस पे आप कस्टमर टच रहे। आप डेली अगर कस्टमर को आप गुड मॉर्निंग बोल देते हैं, एक दो दिन में कस्टमर से बात भी करते हैं तो आपके साथ में रहेगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you very much.